वाह!
आइए। <laughs> आप ही तो जो है बड़े हाँ हीरो हैं और रिसर्चर हैं पूरे।
हीरो हैं।
क्या कहते हैं कि इस टीम के और जो है आज जो है हम अपने बहुत ही बड़े नेचर के समझिए वैज्ञानिक हैं, साइंटिस्ट हैं हमारे मिश्रा जी, सुरेश मिश्रा जी। और क्या कहते हैं कि हमारे भाई साहब से आज देखिए मुलाकात हुई, जो शतावरी या मतलब ऑर्गेनिक फ़ार्मिंग कहिए या कृषि क्षेत्र में औषधि विज्ञान जो हमें खेती के ज़रिए मिल सकती है, उसके महाविशेषज्ञ हैं। पहले ये टेक्निकल फ़ील्ड से जुड़े रहे और उसमें बहुत दक्षता हासिल करने के बाद इनका बहुत लगाव और बहुत रुचि जो है आयुर्वेद और नेचुरल नेचर और प्रकृति से जुड़ी रही। उस वजह से इन्होंने सब कुछ त्याग के, सब कुछ छोड़ करके धरती माँ के प्रति अपने कर्तव्य को समझते हुए और एकदम पूरी तरीके से नेचर से जुड़ गए। आज हम उनसे मिलवा रहे हैं, आपकी बात भी करवा रहे हैं और देखिए शतावरी जिस पे इनका विशेष शोध है और जिसकी जिसकी पूरी खेती भी देखिए इन्होंने करवा रखी है और अभी तो इसका ये एक तरीके से बेहन बोलते हैं ना इसका आ, क्या है, क्या बोलते हैं इसको पंडित जी?
कैसे?
ये जो आपने लगा रखा है सतावर को, ये बेरन ही है ना?
अब बेरन ही समझिए ये है इधर सामने वाली ये।
सामने वाला ये बेरन है ना सतावर। तो ये कौन सी आप बता रहे थे कि नेपाली सतावर है ना?
नेपाली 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 सतावर।
थोड़ा सतावर के बारे में अपनी अपने कुछ ना?
जैसे पीली सतावर कुछ लोग बोलते हैं, कुछ लोग नेपाली सतावर।
हाँ, पीली सतावर होती है।
हाँ जी जी।
तो सतावर के बारे में थोड़ा प्रकाश डालें और इस तरीके की जो भी मतलब खेती है और लोगों के बारे में बताएँ, इसके बारे में कुछ लोगों को जानकारियाँ दें।
अब सतावर सतावर तो अब आपको पता ही है कि औषधीय गुणों से भरपूर्ण है और प्रेरणा की मतलब ऐसे है जैसे समझिए आप एक नॉर्मली कि अरहर की फ़सल आठ महीने धरती माँ के कोख से खुराक लेती है।
हाँ हाँ। तो आपको कहाँ से प्रेरणा मिली कि आप सतावर की जो है हाँ। हम्म, हाँ।
तो उसको सारे डॉक्टर रिकमेंड करते हैं कि भाई ये आप प्रोटीन लीजिए ना, दाल लीजिए।
हाँ। हाँ, मैक्सिमम प्रोटीन और न्यूट्रिएंट से भरे पड़े हुए हैं।
और सतावर जो है ढाई वर्ष अपने धरती माँ के कोख से खुराक लेती है।
ढाई वर्ष तक हाँ, ढाई साल तक इसकी जड़ जो है, हाँ, पौधा खेत में ही रहेगा और इसकी जड़ें पोषण लेंगी और सारे न्यूट्रिएंट को संग्रह करेंगी ना?
ढाई वर्ष। अब आप ढाई वर्ष पौधा खेत में ही रहेगा। हाँ इसकी जी जी। परिपक्वता टाइम इसका जो है इसकी पकने की उम्र ढाई वर्ष है।
हम्म, ढाई वर्ष है
अब आप आठ महीना और ढाई वर्ष से तुलना कर लीजिए खुद ही कंपेरिजन करके।
कि इसका ताकत कितना होगा न?
हाँ कितना होगा बस इतना एक नेचुरली तरीके समझिए और अगर वैज्ञानिक तरीके समझने जाइए तो गूगल बाबा हैं ही सारी डिटेल आपको दे देंगे दो मिनट में।
न? नहीं, सतावर एक ऐसी महाऔषधि है कि जिससे महिलाओं के तो सारे गायनिक रोग में चाहे जो हो, माहवारी की दिक्कत हो, गांठें बन गई हों, यूट्रस में हाँ सफ़ेद पानी हो, लिकोरिया की दिक्कत हो या उनको कमजोरी फील होती हो और तमाम प्रकार की गायनिक प्रॉब्लम है जिसके मासिक जो है नियंत्रण में न रहते हों, बालों की समस्या, आँखों की समस्या, त्वचा की समस्या, नपुंसकता की समस्या, कम कमजोरी की समस्या, तमाम प्रकार के लीवर, किडनी, शीतल औषधि भी है ये, ना?
सफ़ेद पानी सब बहुत सारी चीज़ों में। जी, जी।
तो ये तमाम प्रकार के औषधि गुणों से भरपूर है और विशेष करके अगर इसकी ऑर्गेनिक फार्मिंग हो जाए, मतलब इसमें जो देसी गोबर है और जो पत्तियों की खाद है, अगर इसका उपयोग हो जाए तो आप ये समझिए कि सतावर नहीं, महा औषधि है।
मेन चीज़ वही है। जी, जी। जी, जी। <laughs>
क्योंकि होता क्या है कि ऑर्गेनिक फार्मिंग करने के बाद इसमें थोड़ा खर्च बढ़ जाता है। मार्केट में उसका सही प्राइस न मिल पाने के कारण लोग जो है वही पेस्टिसाइड, वही जो है दुनिया भर के केमिकल फर्टिलाइज़र पे आधारित हो जाते हैं।
उत्पादन ज़्यादा बढ़े बस इसीलिए लोग ज़्यादा प्रेरित होते हैं।
तो वो जो है बाज़ार में इसी प्रकार जो है उसमें केमिकल फर्टिलाइज़र डालने के कारण उसके औषधीय गुणों में कमी आ जाती है। लेकिन ये पूरी तरीके से ऑर्गेनिक फार्मिंग कर रहे हैं और चूँकि सबको मिल कर के अ, मतलब इनके औषधीय चीज़ों को जो इतने बेहतरीन ढंग से ये उपजा रहे हैं, इसको आगे बढ़ाने की भी ज़रूरत है और लोगों तक प्रचार प्रसार करने की भी ज़रूरत है। अभी इनका नया प्लांटेशन का जो मतलब अपना ये इस तरीके से जो खेती का एक नया क्षेत्र ये एमपी में 2009 से आप कर रहे हैं ना?
मैं 2009 से कर रहे हैं। हाँ, हाँ, 2009 से।
एमपी में भी आप अभी बता रहे हैं कि आपने कई एकड़ वहाँ पे भी जो है ये कराने का प्लान किया है और बड़े लेवल पे इन्होंने काम चालू है वहाँ पे ना?
जी, जी, जी। जी, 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 जी। नहीं काम चालू है, चालू। जी, जी, जी।
तो सतावर औषधीय गुणों से भरपूर है। आपको अगर कोई भी अपना नंबर बताएँ आप और नाम भी अपना आप बताएँ ताकि लोग जो है प्रदीप कुमार मिश्रा हैं पंडित जी प्रतापगढ़ का।
जी, मेरा नाम प्रदीप कुमार मिश्रा है। जी, प्रतापगढ़ का रहने वाला हूँ और number mobile nine seven nine four टू फाइव nine four seven one.
हाँ हाँ हाँ। इस नंबर पे आप इनसे डायरेक्ट संपर्क करके भी आप इनसे ऑर्गेनिक तरीके से उपजाई हुई अर्क औषधियाँ और तमाम प्रकार की हर्बल जड़ी बूटियाँ प्राप्त कर सकते हैं।
और जी, जी, जी।
और ये मित्र भी हैं हमारे, सलाहकार भी हैं इस क्षेत्र के। तो हाँ, पौधा चाहिए पौधा मिलेगा, आप हमसे संपर्क करिए, इनसे संपर्क करिए, जिस ज़रिए से भी आप चाहें आपको मिलेगा ये।
जिसको पौधा चाहिए पौधा भी मिलेगा और तैयार अगर चाहिए तो तैयार भी मिलेगा। जी।
और तमाम प्रकार से ये मतलब जो भी है आपके पास शुद्ध से शुद्ध तरीके से पहुंचेगा।
भाई जो हमारे पास जानकारी है उसको भी हम हाँ, मिलेगी।
हाँ, मिलेगी आपको।
ये सबको।
तो ऐसे ही सबको मिल कर के आयुर्वेद से जुड़ना है, प्रकृति से जुड़ना है, जीवन से जुड़ना है। और अगर जितना ही हम ऑर्गेनिक क्षेत्र से जुड़ेंगे, मतलब प्रकृति में प्राकृतिक तरीके से, तो हमें बड़ी से बड़ी बीमारियों पे जो है जीत में सफलता हासिल होगी और आरोग्य की प्राप्ति होगी, जीवन की प्राप्ति होगी, आनंद की प्राप्ति होगी।
आपको एक जानकारी होगी कि
सब।
हमारे
हम्म।
एक खेती जो हमारी है ऋषि खेती है,
हमारे मित्र
अच्छा।
ये ग्रह नक्षत्रों के आधार पर खेती की हुई है, क्योंकि इस जो प्रकृति का एक जो संपूर्ण जो समझिए निचोड़ यही है कि 27 नक्षत्र नौ ग्रह बारह राशियों के प्रभाव में पृथ्वी पर समस्त जीवों का जन्मान सुनिश्चित है।
अच्छा। हाँ।
परंतु दुर्भाग्य है कि एग्रीकल्चर में लोग जैविक खेती और रासायनिक खेती के विषय में जानते हैं, लेकिन आध्यात्मिक खेती के विषय में नहीं जानते हैं।
हाँ। आध्यात्मिक खेती जो सनातन परंपराएँ रही अपनी ना?
ये ये जो हमारी खेती है, जो हमारा खेती करने का तरीका है, वो आपको हाँ बहुत ही अच्छा लगेगा कि हम आध्यात्मिक तरीके से करते हैं, ग्रह नक्षत्रों के आधार पर।
हाँ। ये नक्षत्र विज्ञान के आधार पे है। अच्छा। जैसे अच्छा जैसे कि मतलब किस समय कौन सी खेती करनी है?
जैसे कौन सी नर्सरी डालनी है, किस नक्षत्र में, किस हाँ कब बुआई करना है।
किस नक्षत्र में ना? नक्षत्र विज्ञान के आधार पे न?
जी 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 जी।
ताकि उसका औषधि गुण और बढ़ जाए।
ये ये हमारी सतावरी समझिए अगर हज़ार रुपया भी किलो मिलती है तो समझ लीजिए फ्री मिल रही है, सस्ती मिल रही है।
हाँ। इतना मतलब गुणों से भरपूर है ना ये?
हाँ ये वास्तविकता है। अब कोई खाए तब समझ में आए, अब ऐसे क्या बताया जाए।
न?
हाँ जी।
तो ये है कि अगर हम लोग चूँकि क्या है कि कूड़ा इकट्ठा करके कुछ नहीं मिलने वाला है। दो ही चीज़ हो लेकिन इतना बेहतर हो कि वो हमें सैकड़ों चीज़ों का आभास करा सके न? जय सिया राम वंदे मातरम।
ठीक है सर। जी धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका मिश्रा जी भी जो आपने मतलब ऐसे दिव्य पुरुष से जो है <laughs> संपर्क कराया।
जी जी। चलिए ठीक है।
तो सतावर का आनंद लीजिए लेकिन क्वालिटी उत्तम होनी चाहिए। जय सिया राम वंदे मातरम।